BHU की तैयारी कर रहे हैं क्लास नाइन्थ के लिए, उनके लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आइए आज के वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। जो बच्चे पहली बार देख रहे हैं वीडियो, उनको बताना चाहूँगा बच्चों कि व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप जुड़ सकते हैं। लगभग 4000 बच्चे जुड़े हुए हैं। और साथ ही साथ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप पुराने वीडियोस को ज़रूर देखिए जो लास्ट ईयर मैंने बताए हैं। काफ़ी वीडियोस बने हुए हैं, इसलिए भी मैं थोड़े से कम वीडियोस बना रहा हूँ क्योंकि लास्ट ईयर मैंने काफ़ी कुछ कवर किया था, बहुत ज़्यादा पढ़ाया भी था, ठीक है। तो इस वजह से 1000 बच्चे जो है मेरे व्हाट्सएप ग्रुप से सेलेक्ट हुए थे, जो 3000 ऑल ओवर इंडिया सीट है, और काफ़ी टॉपर्स भी निकले, जिसका वीडियो आप इंटरव्यू वाले सेक्शन में प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं उन्होंने तैयारी कैसे की, ठीक है। तो <clears throat> ये जो बुक से बता रहा हूँ बच्चों, मैं राघव प्रकाशन की बुक से बता रहा हूँ, और ये आपको फ्लिपकार्ट और अमेज़ॉन पर दोनों पर उपलब्ध है। तो आपको कुछ नहीं करना है, राघव प्रकाशन लिखना है, श्रेष्ठा बुक। अगर आप श्रेष्ठा की तैयारी कर रहे हैं, पीएम एस एस बी का भी सेम सिलेबस है, मैं कई बार बता चुका हूँ, तो ये बुक दोनों ही एग्जाम्स के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये देखिए, पहला आपके सामने क्वेश्चन है, यह मानना है कि माँ ही बच्चे के लिंग के लिए पूरी तरह से जिम्मेदार होती है, गलत है, ठीक है भाई, ये तो सही बात है, गलत है, क्योंकि तो इसके पीछे कारण क्या है, ठीक है। अब देखिए, जो माँ होती है उनमें एक्स एक्स क्रोमोसोम होता है, जो पिता होता है उसमें एक्स वाई क्रोमोसोम होता है, ठीक है। तो अगर एक्स, ये वाई आ गया पिता का और एक्स माँ का आ गया, पिता का वाई आएगा तभी यहाँ पर क्या होगा, एक लड़के का जन्म होगा। अगर पिता ने एक्स दे दिया और माँ का तो भाई एक्स है ही है, तब यहाँ पे गर्ल का जन्म होगा, ठीक है। तो यह मानना कि बच माँ ही बच्चे के लिंग के लिए पूरी तरह से जिम्मेदार है, तो यह जो धारणा है वो एकदम गलत है, ठीक है। तो आपको समझ गए, क्योंकि पिता उसके लिए पूरी तरह से जिम्मेदार है, पिता के पास ही वाई क्रोमोसोम होता है, ठीक है। तो इसमें क्या है, इसका जो आंसर होगा बच्चों, मैंने एक्सप्लेन ऐसे कर दिया, बच्चा एक गुणसूत्र माँ से प्राप्त करता है और दूसरा पिता से, और पिता ही वाई देता है, पिता ही वाई देता है। तो कुछ धारणा बनी हुई है गलत, और उसके लिए काफ़ी सामाजिक जो बुराइयां भी इसके ऊपर निर्भर कर रही हैं। दूसरा है, एड्स किसी संक्रमित व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में किसके जरिए फैल सकता है। तो बच्चों, एड्स का फुल फॉर्म क्या है, क्योंकि जीके रिलेटेड क्वेश्चंस भी आते हैं, तो चाहे वो आपका B S C H S का, B S B H U का एस सी एच एस exam हो या आपका श्रेष्ठा का एग्ज़ाम हो। एड्स किसकी वजह से होता है? विषाणु, जीवाणु, प्रोटोजोआ, मतलब AIDS is caused by virus, bacteria, protozoa. आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा, ठीक है। और ये सब काफ़ी मैंने एक्सप्लेन भी कई वीडियोस में किया हुआ है, तो आप पुराने वीडियोस ज़रूर प्लेलिस्ट से देखिए, काफ़ी बार मैंने बताया हुआ है कि आपको कैसे देखना है।
अब देखिए तीसरा क्वेश्चन है, गर्भधारण करने से लेकर भ्रूण के परिवर्धन की घटनाएं नीचे दी गई हैं। ठीक है, तो ये आपकी घटनाएं जो हैं नीचे दी गई हैं, अभी मैं उसको दिखा दे रहा हूँ। और यहाँ पर बताना होगा कि अब सवाल देख लें कि आप चारों ऑप्शन देखिए, अंडे का निषेचन, अंडे का परिपक्वन, ठीक है, अंडे का अंडा अंडाशय से बाहर निकलना, भ्रूण का गर्भाशय की मोटी हो गई भित्ति में अंतःस्थापित होना। ठीक है, ये मेरे ख्याल से क्रम है जो हमें बताना होगा कि क्या होता है। ठीक है, क्योंकि नीचे ही की तरफ है शायद, क्या एक मिनट। अब ये सवाल बोल रहा है, उपयुक्त दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प सही क्रम का निरूपण करता है। बच्चों देखिए इस तरह के सवाल आते हैं और क्रम आपको याद होना बहुत ही ज़रूरी है और समझना मेन ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये देखिए मैं जो बता रहा हूँ इसका आंसर है पहला, दूसरा, फिर तीसरा, फिर पहला, फिर चौथा। तो आइए इस ऑप्शंस को देख लें कि क्या-क्या वो ऑप्शंस हैं। ठीक है, तो इसमें पहले क्या है, अंडे का परिपक्वन, ठीक है, इसके बाद है आपका अंडे का अंडाशय से बाहर निकलना, ठीक है, इसके बाद है अंडे का निषेचन, इसके बाद है भ्रूण का गर्भाशय की मो-, की मोटी हो गई भित्ति में अंतर्स्थापित होना, तब जाके वहाँ पेट में बच्चा जो है डेवलप होता है। तो ये पूरा क्रम आप ज़रूर याद कर लीजिएगा। बच्चों ये राघव प्रकाशन की जो बुक है वो, अ, हिंदी मीडियम क्लास नाइन्थ के लिए, ठीक है, और इंग्लिश मीडियम क्लास नाइन्थ के लिए अवेलेबल है, और क्लास इलेवेंथ के जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनके लिए केवल हिंदी में ही उपलब्ध है। तो का-, जो बच्चे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़े हैं उनको मैं बता भी रहा हूँ, बराबर दिखा भी रहा हूँ। इसके बाद देखिए फोर्थ क्वेश्चन है, टैडपोलों के कायांतरण के लिए कौन सा तत्व पानी में उपलब्ध होना चाहिए। टैडपोल आप जानते होंगे, जो मेढक अंडे देता है, जो अंडे से छोटे-छोटे उसके बच्चे निकलते हैं, उसी को टैडपोल कहा जाता है। आप देखते होंगे कई बच्चे सोचते हैं वो मछली है, कंफ्यूज होके, मैं भी पहले छो-, बचपन में सोचता था कि मछली के बच्चे हैं, पकड़ता था। तो कायांतरित होने के लिए यानी कि उसके मोटा-, मेटामॉर्फोसिस के लिए बच्चों आयोडीन इंपॉर्टेंट तत्व है। ठीक है, जैसे आयोडीन हमारे लिए भी चाहिए, घेंघा रोग नहीं होता है, गोइटर नहीं होता है। ठीक है, अब आइए पांचवा क्वेश्चन है, यौनावस्था के दौरान लड़कों में सबसे सुस्पष्ट दिखाई देने वाला परिवर्तन कौन सा है। ठीक है, सबसे देखिए पूछा क्या है, कुछ और भी ऑप्शंस हो सकते हैं, इसमें पूछा है कि सबसे सुस्पष्ट जो सबको दिखाई दे देगा भाई बच्चा ही बड़ा हो गया। ठीक है, स्वरतंत्र या यंत्र का विकसित होना, ठीक है, ये भी होता है ऐसे, कद की वृद्धि होना ये भी होता है, शुक्राणुओं का बनना, हाँ, और अधिक पसीना आना, भाई इससे तो कोई ऑप्शन, लेकिन जो सबसे बेस्ट है वो है कद की वृद्धि होना। अगर बच्चा कोई छोटा है, मान लीजिए इतने हाइट का है, अब इतना बड़ा हो गया, तो भाई साफ साफ दिख रहा है ना, कोई भी जान सकता है ना। तो ऑप्शन नंबर बी, ये स्वरतंत्र भी बदलते हैं, लेकिन अगर बच्चा बोले ही नहीं तो हाइट के हिसाब से हम जान ही जाएंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, किसी कोशिका के भीतर वह कौन सी संरचना है जो बच्चे के लिंग निर्धारण के लिए उत्तरदायी है। ठीक है, तो कोशिका द्रव्य, कोशिका झिल्ली, केंद्रक या गुणसूत्र। तो आपको सभी को पता है बच्चों, इसका ऑप्शन होगा गुणसूत्र।
अब बच्चों कुछ हम लोग वायु तथा जल प्रदूषण के महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख लें। वायु विभिन्न गैसों का मिश्रण होता है, सही बात है। इनमें से एक गैस वायु का 21 प्रतिशत भाग है, ठीक है, क्लियर है। मानव के जीवित रहने के लिए आवश्यक है, यह गैस कौन सी है? सिंपल ही क्वेश्चन है, काफ़ी बच्चे गलत करते हैं, ठीक है। लेकिन आप मुझे, मैं चाहूँगा कि इस आसान क्वेश्चन को आप कमेंट सेक्शन में यूट्यूब के लिखकर मुझे बताइए कि नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, ओजोन और आर्गन में से क्या होगा, ठीक है। और नाइट्रोजन का कितना प्रतिशत है ये भी ज़रा सा कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। क्वेश्चन नंबर टू है, निम्नलिखित में से कौन सा वायु प्रदूषण का स्रोत नहीं है? तो देखिए जब भी नहीं हो आप विशेष सतर्क हो जाएंगे। और ये मेरे ख्याल से सवाल आया भी हुआ है श्रेष्ठ में जो मुझे याद आ रहा है। मोटर वाहनों के निर्वातक, जलाऊ लकड़ी का जलना, पवन चक्की और विद्युत संयंत्र। देखिए जो बाकी तीनों ऑप्शन है सबसे वायु प्रदूषण होता है, पवन चक्की से कोई भी नहीं होता है, ठीक है। इसके बाद है नंबर थ्री, बूझो वायु प्रदूषण कम करने में योगदान करना चाहता है वह अपने विद्यालय जाने के लिए किस वाहन का उपयोग करे, ठीक है। ये भी सवाल मेरे ख्याल श्रेष्ठा में आया है जो मुझे याद आ रहा है, car, school bus, auto rickshaw, scooter. अब आप सोचेंगे भाई सभी में डीजल या पेट्रोल डाल के चला जाता है, सभी वायु प्रदूषण फैलाते हैं, तो आखिर इसका उत्तर क्या सही होगा? तो उत्तर होगा बच्चों जो सवारी सबसे ज़्यादा लोगों को ले जाए, ठीक है। तो भाई इसमें दो चार लोग आ सकते हैं, इसमें भी दो चार लोग आ सकते हैं, स्कूटर में एक दो लोग आ सकते हैं, स्कूल बस में चालीस पचास साठ सत्तर जैसी बस की कैपेसिटी वैसे बच्चे बैठ सकते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर बी बच्चों सही होगा, ठीक है। <clears throat> इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा तरीका जल संरक्षण के लिए नहीं है? ठीक है, तो यहाँ पे भी नहीं आ गया तो ध्यान रखेंगे, प्रतिस्थापन, कम उपयोग, पुनः उपयोग या पुनः चक्रण, ठीक है, का नहीं है तो नहीं। देखिए इन तीनों तरीकों से बी, पुनः उपयोग, कम उपयोग, पुनः चक्रण, ये सभी जल संरक्षित करते हैं, प्रतिस्थापन नहीं करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए सही है। आगरा में ताजमहल को अधिकतम प्रभावित करने वाले प्रदूषक का प्रकार है, तो सबसे ज़्यादा आपका वायु प्रदूषण है, जल प्रदूषण है, मृदा है कि शोर है। तो ये है बच्चों जो आगरा का जो ताजमहल है सफ़ेद रंग से थोड़ा हो रहा है वो वायु प्रदूषण है। वायु प्रदूषण सल्फर के ऑक्साइड, नाइट्रोजन ऑक्साइड, जब बारिश होती है तो घुल के नाइट्रिक अम्ल और सल्फोरिक अम्ल बनकर <clears throat> उस पर गिरते हैं तो उसका रंग खराब हो रहा है। इसलिए देखिए सुप्रीम कोर्ट ने आदेश भी दिया, अगल बगल की जितनी औद्योगिक इकाइयाँ हैं वो बंद कर दी गई हैं। पेट्रोल और डीजल जैसे ईंधनों का अपूर्ण दहन होता है, ठीक है। तो अपूर्ण दहन में क्या nitrogen oxide, sulphur oxide, carbon monoxide या कार्बन डाइऑक्साइड, तो कार्बन मोनोऑक्साइड बच्चों अपूर्ण दहन से होता है, काफ़ी खतरनाक है हमारे लिए भी, ठीक है। सवाल है संगमरमर के संक्षारण का कारण है, अभी जस्ट मैंने देखिए आपको बताया भी, धुएं के कारण सी एफ सी है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन है या कोहरा है या अम्ल वर्षा है। तो अभी जस्ट मैंने बताया अम्ल वर्षा, ठीक है। सल्फर और नाइट्रिक के जो ऑक्साइड हैं उस वजह से अम्ल वर्षा होती है और वो ताजमहल को ख़राब कर रहे हैं। पेयजल वह जल है जो, पेयजल किसको कहेंगे, ठीक है, जो भाई पीने योग्य हो, जो उसको हम पी सकें। नदी नाले झील का तो भाई पी नहीं सकते, काफ़ी गंदा हो चुका है। तो शुद्ध एवं पीने योग्य जल को ही पेयजल कहते हैं, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन है, ऐसे ही सिंपल आते भी हैं। आप देख सकते हैं जो पुराने क्वेश्चन आए हुए मैंने हल करके हर एक वीडियो में बताया हुआ है। निम्नलिखित में से कौन सा प्रक्रम आपको हर प्रकार की अशुद्धियों से मुक्त जल देगा? तो नाइन्थ का बच्चों जो सही ऑप्शन है वो है असवन, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। एक तालाब में स्वच्छ जल है, निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि जल को सबसे कम प्रदूषित करेगी? देखिए यहाँ देखिए सबसे कम, ठीक है, सभी कर रहे होंगे हो सकता है, अभी हम ऑप्शंस देखते हैं, लेकिन जो सबसे कम करेगा। तालाब में कपड़े धोने भाई गंदा होगा, ठीक है, तालाब में जानवरों का नहाना गंदा होगा, तालाब में मोटर वाहनों को धोना गंदा होगा, और तालाब में तैरना, भाई तैरने से उतना गंदा नहीं होगा जितना इन तीन से गंदा हो रहा है। भाई तैरने में क्या बस शरीर का जो पसीना या थोड़ा बहुत कहीं वही जाएगा, ठीक है, तो ये डी ऑप्शन इसका यहाँ पर सही है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, वृक्ष वृक्ष हमारे पर्यावरण का प्रदूषण कम करने में मदद करते हैं। प्रति वर्ष जुलाई के महीने में लोगों द्वारा लाखों पेड़ लगाए जाते हैं, यह अवसर क्या कहलाता है? ठीक है, तो ये अवसर बच्चों कहलाता है वन महोत्सव, ठीक है, उसी के तहत सब लगाए जाते हैं। फिर आखिरी क्वेश्चन आज का, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? इसमें मैंने विधिवत कई टॉपिक्स समझाए हुए हैं, बताए हुए हैं कौन कौन सी हैं और क्वेश्चंस आते भी हैं। तो इसमें देखिए जलवाष्प है, मीथेन गैस है और कार्बन डाइऑक्साइड जो है ग्रीन हाउस गैस हैं। तो जो हैं उसको ज़रूर याद कीजिए, ठीक है, जो नहीं है वो तो खुद ही आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ ऐसे ऑप्शन नंबर ए है, लेकिन मैं बताना चाहूँगा कि जो ग्रीन हाउस गैस हैं, ठीक है, जिसकी वजह से अपने पृथ्वी का तापमान जो है वो बढ़ रहा है, वो और भी हैं, ये तीन, लेकिन आप ज़रूर याद कीजिए, ठीक है बच्चों। अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much.